नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का Study Glows पर। क्या आप लोग Iran घूमना चाहते हैं? लेकिन रुक जाइए, पंद्रह दिन से ज्यादा नहीं घूम सकेंगे। और खास बात यह है कि Iran उन तमाम कंट्रीज में से है जो कि पहले मॉडर्न हुआ करते थे और आज जो है वो काफी पिछड़ गए हैं। पहले हम लोग ये कह सकते हैं कि पहले के जो लोग थे वो काफी मॉडर्नाइजेशन थे, सिविलाइज कंट्री जो है वो Iran थी, अफगानिस्तान थी, लेकिन आज काफी वो पीछे रह चुके हैं। आज हम लोग बात करने वाले हैं कि Indians can travel to Iran without a visa. आप लोग विदाउट visa जो है Iran के अंदर ट्रेवल कर सकते हैं। सबसे पहले यहां पर देखिए कि न्यूज क्या है, Indians can now travel to Iran without visa as long as they meet a few condition. मतलब कुछ कंडीशन जो है आपको फॉलो करनी पड़ेगी और उसके बाद में आप Iran जो है वो फ्री visa ट्रेवल कर सकते हैं। While the announcement for this had been made in December last year, दिसंबर में अनाउंसमेंट कर दिया गया था, लेकिन इंप्लीकेशंस अभी हो रहे हैं, अभी रूल्स एंड रेगुलेशन जो है वो सामने निकल कर आए हैं। The condition have been announced now and the relaxation has come into effect from February four, यानी कि चार फरवरी से ये सारी कंडीशन जो है अप्लाई होने जा रही है। कुछ तस्वीरें मैं आप लोगों को दिखाता हूं। अफगानिस्तान 1967 के अंदर ऐसा था कि वहां की वेशभूषा आप लोग देख सकते हैं कि काफी मॉडर्न है, लेकिन अगर आप लोग देखेंगे अफगानिस्तान को 2011 के अंदर तो सभी महिलाएं जो हैं वो बुर्के के अंदर आ चुकी हैं। एजुकेशन सिस्टम बड़ा जबरदस्त था, वहां की महिलाओं को बहुत ज्यादा अधिकार थे, राइट्स थे। अगर हम लोग Iran की बात करें तो Iran देखिए, ये 1970 की तस्वीर है Iran की, लेकिन ये देखिए 2012 के अंदर Iran की तस्वीर जो है वो किस तरीके से बदल जाती है। भारत एक ऐसा देश है जो कि धर्म निरपेक्ष है, मतलब हम लोग जो है वो सभी धर्मों को समान दर्जा देते हैं, लेकिन जो इस्लामिक कंट्रीज है वो केवल इस्लामिक जो रिलीजन है उसके ऊपर ही जोर देता है, अच्छा उसके प्रैक्टिसेस जो है उसके ऊपर जोर देता है। देखिए Iran बिफोर इस्लामिक रिवोल्यूशन, तो इस्लामिक रिवोल्यूशन के पहले आप लोग देख सकते हैं कि Iran ऐसा लग रहा है जैसे वो Iran नहीं है, कोई अमेरिकन कंट्री है, कोई कैनेडियन है, इंग्लैंड की कंट्री ऐसा लग रहा है। लेकिन बाद में देखिए कि आफ्टर रिवोल्यूशन, यानी कि अब वर्तमान में कैसा हो चुका है 2012 के अंदर आप लोग देख सकते हैं कि किस तरीके से वहां पर बुर्का वगैरह पहना जाने लगा है। एजुकेशनल सिस्टम जो है वो काफी बदल चुका है, महिलाओं को ड्राइविंग का अधिकार नहीं है, बहुत सारे अधिकार जो है वो छीन लिए जाते हैं और Iran की तस्वीर बदल जा, बदल जाती है। यहां पर देखिए, सबसे पहले मैं आप लोग को बताता हूं कि ये जो रेड लाइन आप लोग देख रहे हैं ये बेसिकली Iran के अंदर पहुंचने वाले ट्रेवलर्स हैं। अगर हम लोग बात करें 1996 के अंदर तो लगभग आप लोग देख सकते हैं कि पांच लाख के आसपास Iran जो है वो लोग घूमने के लिए जाते थे। धीरे धीरे जो है वो ये रेशो बढ़ता है और ग्राफ ऊपर की तरफ जाता है, सडन हाइक पर पहुंचता है इस समय। तो ये जो ईयर था वो 2018 का था और इस समय लगभग 90 लाख लोग जो है वो Iran के अंदर ट्रेवल करने के लिए पहुंचते हैं। लेकिन 2020 में जैसे कोविड का टाइम पीरियड आता है तो ये संख्या घटकर केवल 15 लाख रह जाती है। तो एक ऐसा कंट्री जहां पर 2018 के अंदर 91 लाख लोग घूमने के लिए जा रहे हैं, वहां पर केवल 15 लाख लोग जो है वो घूमने के लिए जाते हैं।
धीरे धीरे ईरानियन फोबिया जो है, जिसको हम लोग कहते हैं इस्लामोफोबिया, वो इतना ज्यादा बढ़ता जाता है कि Iran को ये जरूरत पड़ती है कि वो अपनी इकोनॉमी को टर्न करे टूरिज्म के ऊपर। The Islamic Republic comes nineteenth with 48.1 billion dollar in the 2021 travel and tourism total contribution to GDP index. मतलब बेसिकली बात यह है कि Iran जो है वो 19वें रैंक पर है और टोटल जीडीपी के अंदर जो कंट्रीब्यूशन है वो लगभग 48.1 बिलियन है। Iran ज्यादा पीछे बिलोंग नहीं करता है, स्टैंड नहीं करता है, ये स्टैंड करता है between South Korea and Switzerland which were rank 18 and 20। मतलब जो सऊदी कोरिया है, साउथ कोरिया है वो है 18वें नंबर पर और जबकि स्विट्जरलैंड है 20वें नंबर पर और उनके बीच में लाई करता है Iran. तो Iran जो है वो काफी हम लोग कह सकते हैं घूमने के लिए कंट्री तो है ही, लेकिन धीरे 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 क्या हुआ है कि उसकी इकोनॉमी जो है वो टर्न करती है ऑयल के ऊपर और उन्होंने टूरिज्म के ऊपर ध्यान देना छोड़ दिया। बाद में उन्होंने डिसाइड किया कि केवल अगर हम लोग ऑयल एक्सपोर्ट के ऊपर ही आ, हमारी इकोनॉमी को डिपेंड रखेंगे तो कहीं ना कहीं हमको नुकसान हो सकता है, इसीलिए उन्होंने स्विच करना जो है वो शुरू किया। Several rounds of sanctions in recent years. Basically क्या है कि Iran जो है वो न्यूक्लियर पावर कंट्री बनना चाहता है। बार बार इन्होंने जो है वो न्यूक्लियर एक्सपेरिमेंट्स किए हैं, लेकिन अमेरिका एक ऐसा कंट्री है जो किसी भी देश को आगे बढ़ते हुए नहीं देखना चाहता है। इसलिए अमेरिका के दबाव के अंदर बहुत सारे कंट्रीज ने Iran के ऊपर कई सैंक्शंस लगाए, लेकिन फिर भी Iran ने कभी भी अपने न्यूक्लियर जो प्रोग्राम है इनको खत्म नहीं किया। अब Iran ये चाहता है कि जो हमारे ऊपर सैंक्शंस अभी भी लगे हुए हैं ऑयल एंड रिफाइनरीज को लेकर, हम लोग उससे इतर कहीं दूसरी तरफ जो है डेवलपमेंट की तरफ रुख कर जाएं और वो उनके लिए टूरिज्म सेक्टर बहुत जबरदस्त हो सकता है। ठीक है, ओके। तो वो टारगेट किया गया था Iran के एनर्जी और फाइनेंशियल सेक्टर्स को, crippling its economy. The four rounds of UN sanctions include, मतलब चार बार जो है यानी कि यूएन के द्वारा सैंक्शंस लगाए जा चुके हैं। A ban on supply of heavy weaponry and nuclear related technology to Iran, a block on arm export, पूरे तरीके से ब्लॉक कर दिया गया है आर्म एक्सपोर्ट को, an asset freeze on key individuals and companies, जो भी कंपनीज हैं या फिर उनसे जुड़े हुए एसेट्स हैं उनको फ्रीज कर दिया गया है। ऐसे कई सारे सैंक्शन जो है Iran के ऊपर लगे, इसलिए Iran को बाद में जाकर ये बात समझ में आती है कि कहीं ना कहीं हमको स्विच करना पड़ेगा, किसकी तरफ, टूरिज्म की तरफ हमको स्विच करना पड़ेगा। आप हमारे 75 डेज हार्ड चैलेंज के साथ में जुड़ सकते हैं। कूपन कोड यूज कीजिएगा चैलेंज, जिससे आप लोगों को डिस्काउंटेड प्राइस के अंदर ये कोर्स अवेलेबल होगा। जब से आप ज्वाइन करेंगे तब से ही आपका चैलेंज शुरू हो जाएगा। 75 टेक्निक्स आप लोग को बताई जा रही हैं कि आप लोग कैसे इस एडिक्शन से बाहर निकल सकते हैं। ठीक है, बड़ा जबरदस्त कोर्स बनाया गया है। 75 डेज तक आप लोगों को रेगुलर जो है वो यहां पर टेक्निक्स बताई जाएंगी। अच्छा, अब देखिए हम लोग आते हैं ट्रेवल के ऊपर कि इंडिया के जो लोग हैं वो कैसे ट्रेवल कर सकते हैं। Who can travel visa free to Iran.
देखिए, जो भी आपके पास में ऑर्डिनरी पासपोर्ट है उसके बेसिस पर आप Iran जो है वो विजिट कर सकते हैं एज लॉन्ग एज, जब तक चाहें तब तक। लेकिन उसके लिए कुछ कंडीशन जो है वो अप्लाई होंगी। आप टूरिज्म पर्पस से ही वहां पर ट्रेवल कर सकते हैं और इसके अलावा कोई भी आपके पास में चांस नहीं है। Must enter Iran visa air, मतलब आपको जो है वो बाई फ्लाइट ही वहां पर जाना पड़ेगा। अगर किसी दूसरे कन्वे से आप लोग वहां पर पहुंच रहे हैं तो फिर आपके लिए visa फ्री नहीं होगा। खास बात है कि पर्टिकुलर आपको टूरिज्म को ध्यान में रखकर ही वहां पर जाना पड़ेगा। आप लंबे समय तक वहां पर रह सकते हैं और वो लंबा समय कितना है, लंबा समय जो है वो मैक्सिमम पंद्रह दिन का रखा गया है। अच्छा, अगर आपने एक बार ट्रेवल कर लिया है तो दोबारा छह महीने तक आप जो है वो ट्रेवल नहीं कर पाएंगे। अगर आपको ट्रेवल करना है तो आप visa लेंगे, पर्टिकुलर वही प्रोसीजर फॉलो करेंगे जो कि ऑर्डिनरी प्रोसीजर होता है। Visa लेकर आप Iran के अंदर एंटर कर सकते हैं, फिर कितनी बार भी एंटर कीजिए। लेकिन अगर फ्री visa के तहत एंटर कर रहे हैं और दोबारा एंटर करना चाहते हैं तो छह महीने बाद ही एंट्री ले पाएंगे और एक बार में पंद्रह दिन के लिए ही आपको एंट्री मिल पाएगी। ठीक है, तो ये बेसिकली कुछ पर्टिकुलर्स हैं। Why has Iran lifted visa requirement? आखिरकार Iran ने ऐसा किया क्यों? देखिए, पहले ही मैंने आप लोग को बताया है कि Iran जो है वो बूस्ट करना चाहता है अपनी इकोनॉमी को on basis of tourism attraction more visitors, ताकि उनकी इकोनॉमी जो है वो कहीं ना कहीं बूम करे, क्योंकि टोटली अगर डिपेंड रहेगी ऑयल और रिफाइनरी के ऊपर और सैंक्शंस लगते रहेंगे तो उनकी इकोनॉमी डाउन हो जाएगी। हम लोग श्रीलंका का एग्जांपल ले सकते हैं। श्रीलंका के अंदर जो इकोनॉमी है वो मैक्सिमम डिपेंड करती थी टूरिज्म के ऊपर, लगभग तेरह प्रतिशत के आसपास। लेकिन जैसे ही श्रीलंका के अंदर डेमोक्रेटिक क्राइसिस होते हैं उसके बाद में उनकी इकोनॉमी जो है वो सीधी नीचे आती है और उनको समझ में आता है कि हमको अब डिपेंड होना पड़ेगा अदर सेक्टर्स के ऊपर। यही नहीं, यूक्रेन और रशिया के बीच में जो वॉर होता है उसमें भी श्रीलंका को बहुत नुकसान झेलना पड़ता है, क्योंकि जो यूक्रेन है वहां से वीट के गेहूं की कई खेप जो है वो पहुंचती थी श्रीलंका के अंदर, लेकिन वॉर के कारण वो वहां पर नहीं पहुंच पाई और फूड क्राइसिस जो है वो भी श्रीलंका के अंदर होता है और वहां पर प्राइसेस जो है वो काफी बढ़ जाती है। तो श्रीलंका जो है वो काफी हद तक इस चीज को समझ जाता है कि हमको एक ही सेक्टर पे जो है वो डिपेंड नहीं रहना है। इसलिए Iran को भी चीज समझ में आ रही है कि हमको एक ही सेक्टर पे डिपेंड नहीं रहना है। अब देखिए बेसिकली क्या है, Iran aim, aim to counter negative perception and rumours. Iran को लेकर कई नेगेटिव परसेप्शन बने हुए हैं, जैसे इरानोफोबिया कि भाई Iran के अंदर जो है लोगों के ऊपर अत्याचार होते हैं, महिलाओं को वहां पर जो है वो प्रॉपर राइट्स नहीं मिले हुए हैं, ऐसे कई सारे जो है वो फोबिया बने हुए हैं लोगों के मन में। तो Iran चाहता है कि हम लोग अगर यहां पर लोगों को बुलाएंगे वो खुद देखेंगे कि यहां पर ऐसा कुछ भी नहीं है, महिलाओं को पूरे अधिकार है, तब जाकर उनके मन से ये सारे भ्रम जो है वो दूर हो जाएंगे। यही नहीं, इंडिया के साथ में बत्तीस कंट्रीज ऐसे हैं जिनको फ्री visa जो है वो Iran की तरफ से दिया जा रहा है। ये तमाम कंट्रीज आप लोग यहां पर देख सकते हैं। रशिया है, यूएई है, सऊदी अरबिया है, कतर है, कुवैत है, लेबनान है, उज्बेकिस्तान है, बहुत सारी कंट्री जो है वो यहां पर है।
इससे पहले भी Iran जो है वो visa की रिक्वायरमेंट को खत्म कर चुका है, टर्की से, अजरबैजान से, ओमान से, चाइना से, अर्मेनिया से, लेबनान से और सीरिया से भी खत्म कर चुका है। Which other countries allow visa free travel for India, मतलब ऐसी कौन कौन सी कंट्रीज है Iran के अलावा जो कि इंडिया के लोगों को फ्री visa जो है वो अवेलेबल करवाती है। इसके अंदर मलेशिया है, श्रीलंका है, वियतनाम है, ये रिसेंटली ऐड किए गए हैं, लेकिन इससे पहले भी बहुत सारे कंट्रीज ऐसे हैं, जैसे हम लोग करें ब्राजील की बात करें, थाईलैंड की बात करें, ऐसे कंट्रीज हैं जो ऑलरेडी इंडिया को फ्री visa जो है वो अवेलेबल करवाते हैं। ठीक है, अच्छा देखिए अक्टूबर 2023 के अंदर श्रीलंका बेसिकली एक ऐसा कंट्री था जिसने इंडिया को यह कहा था कि हम आपके जो लोग हैं, सिटीजन्स हैं, उनसे कोई भी visa नहीं लेंगे, आप वो विदाउट visa जो है वो ट्रेवल कर सकते हैं। ठीक है, तो Sri Lanka ministers of foreign affairs, ठीक है, इन्होंने कहा कि visa requirements for the citizens of seven countries including India, China and Russia जो है उनको कोई भी visa की आवश्यकता नहीं है। उनका टारगेट था कि 2026 तक यहां पर लगभग 50 लाख जो टूरिस्ट हैं वो आने चाहिए। इसलिए श्रीलंका ने क्या किया था, वहां से visa फ्री कर दिया था। At present 27 countries provided visa free entry to the citizens of India, मतलब पूरे विश्व के अंदर 27 देश ऐसे हैं जहां पर हम लोग फ्री visa के तहत ट्रेवल कर सकते हैं। उसके अंदर केन्या है, इंडोनेशिया है, बारबाडोस है, भूटान है, डोमिनिका है, हैती है, मालदीव्स है, मॉरिशस है, नेपाल है, सामोआ है, ट्रिनिडाड है, टोबैगो है, ये सभी देश जो है यहां पर हम लोग फ्री visa के तहत ट्रेवल कर सकते हैं। हमारी कोई भी visa की फीस और कोई भी हमारे एक्स्ट्रा चार्जेस जो है वो नहीं लगते हैं। इससे भारत को बहुत सहूलियत प्राप्त होती है। आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में यह बताइएगा कि जो पावरफुल पासपोर्ट इंडेक्स है उसमें नंबर वन कंट्री कौन सी है जिसका पासपोर्ट सबसे ज्यादा पावरफुल होता है और इंडिया का नंबर कौन सा है। आप लोग हमारे 75 डेज हार्ड चैलेंज के साथ में जुड़ सकते हैं। बड़ा ही जबरदस्त कोर्स बनाया गया है, वाकई में आपका लाइफ चेंजिंग कोर्स है, चाहे आप लोग माने या ना माने, आपको बाद में यह बात समझ में आएगी। ठीक है, 75 टेक्निक्स आप लोग को बताई जाएगी आप लोग एडिक्शन से कैसे बाहर निकल सकते हैं। चैलेंज कूपन कोड यूज करना है जिससे डिस्काउंट प्राइस में आप लोग को अवेलेबल होगा। दीपक इंदौरा ऑफिशियल, आप लोग टेलीग्राम चैनल से जुड़ सकते हैं। बेहतरीन डिटेल्स और पीडीएफ्स आप लोग को यहां पर अवेलेबल हो जाएगी। तो मिलते हैं आप लोगों से, क्वेश्चन का आंसर जरूर कीजिएगा। तब तक के लिए धन्यवाद, thank you, जय हिंद।